पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं।
एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। देखिए, कल ट्रैवलिंग पे था और केजरीवाल को बेल मिली, इसका न्यूज़ भी मिला और आज का जो स्टेटमेंट था केजरीवाल का उसको भी मैंने बहुत आराम से सुना। चार दिन पहले जो केजरीवाल पर पोस्ट दिया गया था उसमें मैंने बोला था कि बीच में रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन वो डेट जो है मैंने जून का बोला था, मुझे अच्छे तरीके से याद है और मैं ऑनेस्ट हूँ इसलिए डेट को कंफर्म भी करूँगा। जून का मैंने डेट बोला था कि कुछ रिलैक्सेशन मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, जून से पहले नहीं। स्टेटमेंट शायद ये था कि पंद्रह अप्रैल अगर बीत जाएगा तो फिर जून से पहले इनको रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा। ठीक है, कैलकुलेशन थोड़ा बहुत एक मंथ का दो मंथ का प्लस माइनस होता है, क्योंकि जेल की बात जब मैंने बोला था वो तो नवंबर दिसंबर में मैंने बोला था जेल होगा, वो तीन मंथ के बाद जेल हुआ, मार्च में जाकर हुआ। तो प्रिडिक्शन में थोड़ा फ्लक्चुएशन चलता है। लेकिन अब बहुत इंपॉर्टेंट बात जो आज जिस तरीके से केजरीवाल ने बोला है और स्टेटमेंट आप सब लोग ने भी सुना होगा, मैं ज्योतिषीय रूप से भी यहाँ पर भविष्यवाणी करने वाला हूँ। इसको वीडियो को देखिएगा, सेव कीजिएगा और जो भी बोलूँगा डंके के चोट पर यहाँ पर बोलने वाला हूँ। उनतालीस दिन तक जेल में थे, ग्यारह दिन तक ईडी के कस्टडी में थे शायद, यानी पचास दिन का लगभग ऐसा कंडीशन था कि ईडी के पास और जेल में ये अरेस्टेड थे। तो टोटल मिलाकर पचास दिन लिकर स्कैम, लिकर स्कैम पचास दिन, और उसके बाद जब बाहर आए तो वो बहकी बहकी बातें इन्होंने स्टार्ट कर दिया, वो बहकी बहकी बातें स्टार्ट कर दिया। और मैं रास्ते में था, मैं वीडियो भी देख रहा था और अभी जस्ट दिल्ली में भी पहुंचा। मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से ये बताना चाहता हूं कि शराब घोटाले का जो असर है वो कहीं ना कहीं चेहरे पर, हाव भाव पर ज़रूर दिखाई दिया केजरीवाल के, जो मैं राय, जो मैंने माइंड रीड किया।
और उस पर दो तीन चीज़ें ज़रूर शायद आप लोगों को भी आश्चर्य होगा। कल का जो डिसीज़न आया वो आश्चर्यजनक डिसीज़न था और इसका इंडिकेशन पाँच दिन पहले ही माननीय सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया। जब इस केस की शुरुआत हुई थी कि हिरासत में लेना, बात किसी और चीज़ की चल रही थी, उसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट जी ने खुद बोला कि भाई देखिए रिज़ल्ट आएगा या नहीं आएगा वो बहुत टाइम लगेगा, अगर आपको अंतरिम बेल चाहिए तो आप अप्लाई कीजिए। उसी दिन ये पता चल गया था, इसीलिए उस दिन के वीडियो में मैंने क्लियरली बताया था हो सकता है कि ये छूट जाए और 25 जून या 23 जून के आसपास के पास का जो डेट मुझे दिखाई देता है वो 23 मई के आसपास तक का इनको शायद बेल मिल जाए। 25 तक का इलेक्शन है, लेकिन वो इलेक्शन एक्चुअली एक तक लास्ट है, क्योंकि एक मई को मुझे भी वोट देना है गोरखपुर से, तो एक मई लास्ट जो डेट है उसके बाद तक का इनको राहत मिला है। सबसे पहला प्रश्न तो अपने व्यूअर से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि माननीय सुप्रीम कोर्ट का जो ये रिज़ल्ट आया है, जो अनाउंसमेंट आया है, अब इस पर तेरह मई को सोरेन जी को भी तो फिर बेल मिल जाना चाहिए। फिर इस तरीके से बाकी लोग भी जो लगातार रहेंगे, एक के बाद एक बेल मिलना प्रारंभ होगा। हाँ, भावेश जी लिख रहे हैं जून। हाँ, जून में ही मैंने बोला था कि ग्यारह जून के आसपास तक का मैं बोला था कि रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन वो थोड़ा पहले हो गया। ग्यारह जून के जगह पे ग्यारह मई आज डेट है, तो आज ये बाहर आ गए हैं। लेकिन फिर भी ज्योतिषीय रूप से ये जानना ज़रूरी है कि क्या सही है, क्या गलत है। प्रिडिक्शन देखिए थोड़ा अप अप डाउन होता है। वैभव चोपड़ा जी लिखते हैं गलत किया सुप्रीम कोर्ट ने। देखिए निश्चित रूप से देखिए हम सभी लोग क्या है कि हम लोग जहाँ रहते हैं वहाँ पर माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदर करते हैं, हम संविधान को मानने वाले लोग हैं, उनका आदर करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं डिसअपॉइंटेड ज़रूर लोगों को फील हुआ है। जिन लोगों को भी डिसअपॉइंटेड हुआ है, डिसअपॉइंट हुए हैं, ज़रूर आप लिखिएगा। अब कुछ लोग लिख रहे हैं गलत हो गई आपकी प्रेडिक्शन, समर्थ गई जी करके हैं। अरे भाई गलत कैसे हो गई? अगर मैंने ये बोला होता कि बिल्कुल भी जेल से राहत नहीं मिलेगी, मैं तो बोला जून में मिल जाएगी राहत इनको, लेकिन वो जून के जगह पहले हो गया और इतना astrology में चलता है।
ठीक है, तो अब हम बात करते हैं, लिकर स्कैम हुआ और 50 दिनों तक जो शराब से संबंधित प्रश्न पूछे गए, मेरा तो एक ही प्रश्न है और केजरीवाल से डायरेक्ट प्रश्न है मेरा कि अगर आप इतने ही धुले हुए हो तो आप अपने मोबाइल का पासवर्ड क्यों नहीं दिखा देते हो ईडी को? अगर आप इतने ही धुले हुए हैं, जिस तरीके की रैली हुई थी आम आदमी पार्टी में, निश्चित रूप से उनके नेता हैं वो टेम्प्रोरी बेल पर बाहर निकल कर आए हैं और टेम्प्रोरी बेल पर जब बाहर निकले हैं वो ऐसा फील करने की कोशिश की है, कहा था ना कि वापस आ जाऊंगा, ऐसा लग रहा है कि केस ख़त्म हो गया, अब तो ये जीत गए हर चीज़ें। उन ये भूल गए कि 2 जून को फिर अंदर जाना है। या तो इनके माइंड में प्लानिंग चल रही है, माइंड में प्लानिंग चल रही है। बीच बीच में आपके प्रश्न भी लूँगा मैं, थोड़ी अपनी बातों को अ, बता दूं, उसके बाद बीच बीच में आपके जो प्रश्न होंगे वो ज़रूर मैं बताने वाला हूं यहाँ पर। तो लगातार ये इस बात को भूल गए थे कि 2 जून को इनको अंदर जाना है, या तो ये प्लानिंग कर रहे हैं कि अब एक बार बाहर निकल गया हूँ, अब अंदर मैं नहीं जाऊँगा, कुछ ना कुछ बहाना लगा दूंगा, कभी मेडिकल का, कभी शुगर का, कभी कुछ, कभी कहीं, इस तरीके की चीज़ें लेकर इनको आगे ये बढ़ाने की कोशिश कर, करने वाले हैं। तो मेरा भी ज्योतिषीय गणना ये कहता है कि 28 जून, मैं क्यों कह रहा हूँ, मेरी बात को ज़रा समझिएगा, प्रेडिक्शन में फ्लक्चुएशन होता है, कोई दिक्कत नहीं है, मेरी बात को समझिएगा। इस समय वर्तमान में और सुप्रीम माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा क्यों कर दिया, इसको भी मैं ज्योतिषीय रूप से समझ रहा था और उस वीडियो में भी बताया था, एक बार रिपीट करा देता हूँ। बृहस्पति देव, बृहस्पति देवता क्या होते हैं? ज्ञान के देवता होते हैं, सबसे बड़े देवता माने जाते हैं, 5 भावों के कारक माने जाते हैं। इस समय वर्तमान में अस्त चल रहे हैं, नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं और शुक्र देवता भी नैसर्गिक रूप से मतलब कहा जाए तो एक अच्छे ग्रह हैं, नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हैं। दोनों ही ग्रह जब नैसर्गिक रूप से अच्छे हैं और ये दोनों ही वर्तमान में अस्त चल रहे हैं, अगर दोनों ही ग्रह अस्त चल रहे हैं तो अच्छी चीज़ें तो नहीं होनी है, कंफर्म है। और डेट भी देखिए, बृहस्पति देवता अभी 2 दिन 3 दिन पहले अस्त हुए हैं। जिस दिन वीडियो बना रहा था, 4-5 दिन पहले जो बात कर रहा था मैंने, कि इनको बेल मिलेगा, उसमें भी इंडिकेशन मिल गया था। जब से सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोल दिया कि अगर आपको बेल चाहिए तो हम आगे प्रोसेस करेंगे, उसी दिन ये पता चल गया कि भाई ये तो मिल जाएगा बेल। उस दिन नहीं मिला, स्टॉप हो गया, दो बजे कोर्ट, ढाई बजे कोर्ट उठ गई, लेकिन उसके बाद ये होना ही था। ये इसमें कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, ये तो होना ही था, दिखाई दे रहा था। बट मेरा कैलकुलेशन था कि शायद जून में मिलेगा, वो थोड़ा पहले आ गया, इसमें कोई आश्चर्यचकित वाली बात नहीं है। बात अब क्या आती है यहाँ पर, बाहर निकलकर जब ये आए हैं तो भविष्यवक्ता बनकर आए हैं। इन्होंने लगातार पाँच छः प्रेडिक्शन दे डाली, लगातार पाँच छः प्रेडिक्शन दे डाली। पहला, बीजेपी की सीट बता दी 220 से 224 आएगी। केजरीवाल जी, मैं किसी राजनीतिक दल से संपर्क नहीं रखता हूं, ना ही मैं किसी दल का डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है, कहीं से भी पता कर लीजिएगा। मैं अपनी ज्योतिषीय गणना पर बिलीव करता हूं और डंके के चोट पर यह बोलता हूं कि भारतीय जनता पार्टी 3.0 माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में सरकार जरूर बनेगी और यह सीट 315 से 355 के बीच का बोला हूं, इतनी ही सीट आने वाली है। और प्रिडिक्शन ये मेरा है और ये मैं ज्योतिषीय गणना किया हूं, राजनीतिक प्रिडिक्शन नहीं दिया हूं और कैलकुलेट करके दिया हूं। My prediction is calculative, not biased कि 50 दिन जेल से जेल में बंद रहे हैं, उसके बाद बाहर आए और पहला प्रेडिक्शन दे दिया कि पहला प्रेडिक्शन दे दिया कि ऐसी चीज़ें होंगी। और इस तरीके की बातें जो हैं वो निश्चित रूप से कहा जाए कि ऐसा दिखाई देता है कि एकदम से आप चीज़ों को, जैसे कहा जाता है ना, भड़क जाना किसी चीज़ पे, ब्लास्ट करना। अब कई बार लोगों की प्रेडिक्शन गलत होती है, वो एक्सेप्ट करने की जगह चिल्लाना शुरू कर देते हैं, वो चिल्लाना शुरू कर देते हैं। उसी तरीके से कई बार क्या होते हैं, लोग हताश हो जाते हैं, हताश पूरी चीज़ें आज चेहरे पे दिखाई दे रही थी। और अगर मैं गलत हूँ तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और मैं रिप्लाई भी करूँगा, चाहे आप वो आम आदमी पार्टी से जुड़ाव करते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट किसी से भी, मैं डायरेक्टली बात करूँगा। इसके अलावा मैं यहाँ पर यह भी बता दूँ कि अभी नैसर्गिक रूप से बृहस्पति और शुक्र देवता दोनों अस्त हैं, तो 2 जून की बात क्या कह रहे हैं, मैं तो 28 जून तक देख रहा हूँ कि शायद अंतरिम बेल मिल जाए। जो अंतरिम बेल एक्सटेंड करने की बात हो रही है, शायद वो फिर 28 जून तक भी पहुंच जाए, इसमें भी मुझे बहुत ज़्यादा आश्चर्य नहीं है। हो सकता है ये मोदी four point three point zero का जो शपथ समारोह होगा ये भी देखेंगे, जेल में ना बैठकर देखेंगे, बाहर से ही देखेंगे। 28 जून तक का मेरा कैलकुलेशन देता है कि क्योंकि उसके बाद 28 जून तक का डेट बनता है और नैसर्गिक रूप से जब दोनों शुभ ग्रह अगर अस्त रहेंगे, जो अच्छे ग्रह हैं वो अस्त होंगे, तो बताइए क्या होगा, खराब चीज़ तो बाहर आएगी। नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह अस्त हैं तो निगेटिव एनर्जी का ज्योतिष में कहा गया है कि बृहस्पति शुक्र, शुक्ल पक्ष का चंद्रमा अष्टमी से अष्टमी की बात कर रहा हूँ, शुक्ल पक्ष अष्टमी से कृष्ण पक्ष अष्टमी का, और वेल एसोसिएटेड बुध, ये चार ही नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह माने जाते हैं। सभी ग्रह अगर अस्त हो जाएं तो उस समय बहुत सारी परेशानियां होती हैं और लोग ऐसी बातें करते हैं, और शायद इसी तरीके का निर्णय इस समय आया है और ये सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं। अब पहला प्रेडिक्शन तो उन्होंने कह दिया सीट कितनी आएगी, अब देख लीजिएगा, अगर दम है तो चार तारीख को मैं लाइव रहूँगा। चार तारीख को कभी भी मेरे number nine eight one eight three one eight three zero three पर कोई भी पर्सन, चाहे वो आम आदमी पार्टी से जुड़ाव करता हो या ना करता हो, डायरेक्ट मेरे से बात करेगा। इतनी ही सीट आएगी, आज ही बता दे रहा हूँ। इसके अलावा दूसरी बातें मैं ये बताना चाहूँगा, इन्होंने एक और प्रेडिक्शन कर दिया कि मोदी जी चुनाव जीतने के बाद योगी जी को हटा देंगे। अरे भाई, ये सब कहाँ से माइंड में आ गया? ये स्कैम घोटाला हुआ है या नहीं हुआ वो तो समय बताएगा, लेकिन मानसिकता बता रही कि इन्होंने प्रेडिक्शन कर दिया कि योगी जी को ये हटा देंगे। उत्तर प्रदेश के जो माननीय मुख्यमंत्री जी हैं वो उनको ये मोदी जी हटा देंगे। ये दूसरा प्रेडिक्शन था केजरीवाल का। आज आज ज्योतिष भविष्यवक्ता ये बन गए हैं। तो ठीक है, इसमें भी कोई बात नहीं है। ये भी मैं चैलेंज देता हूं आम आदमी पार्टी और उनके लोगों को। क्यों मैं ऐसा कह रहा हूं? नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह है, जो मुझे चार्ट में दिख रहा है मैं वही बोलूंगा, और मुझे बोलने से कोई रुक नहीं रोक नहीं सकता। संविधान मुझे बोलने का पूरा हक देता है, और एज आ ज्योतिषाचार्य बहुत सारे लोग मुझे फॉलो करते हैं, तो मेरा भी ये कर्तव्य बनता है कि जो वो बातें वो कर रहे हैं उसको ज्योतिषीय रूप से मैं समझा सकूं कि वो क्यों ऐसा बोल रहे हैं और इसका क्या रीज़न होगा। रिजल्ट और समय सबका आता है और समय आएगा ही आएगा। दूसरी तीसरी भविष्यवाणी क्या की है कि अमित शाह को ये प्रधानमंत्री बनाएंगे, पचहत्तर साल की उम्र में रिटायर कर जाएंगे और अमित शाह को ये प्रधानमंत्री बनाने वाले हैं। तो मैं फिर से बता देता हूं कि 2025-26 के आसपास मैंने पता नहीं दो साल पहले ही अखंड मंथन चैनल पे, जो हमारे सहयोगी चैनल है अखंड मंथन, शेखर जी के सामने मैंने ऑलरेडी बताया वीडियो में कि, और शायद पाँच सात लाख, सात से ज़्यादा लाख लोगों ने उस वीडियो को देखा था। उस वीडियो में भी मैंने क्लियर किया था कि ये जो माननीय योगी जी जो हैं ये प्रधानमंत्री बनेंगे। 2026-27 में कुछ ऐसी चीज़ें होंगी, शायद उसके बीच में ये बनेंगे। अब इन्होंने प्रेडिक्शन किया है कि योगी को हटा देंगे, मतलब योगी का राजनीतिक करियर ख़राब करने की बात कर रहे हैं। अरे जो खो जिसने पूरे उत्तर प्रदेश में गुंडागर्दी को ख़त्म किया, मैं भी गोरखपुर से बिलोंग करता हूँ और मैं बहुत छोटे से मैं देख रहा था किस तरीके की गुंडागर्दी हुआ करती थी पहले उत्तर प्रदेश में और आज क्या हो रही है वो सारी चीज़ें दिख रही हैं। तो ये तीसरी प्रेडिक्शन इन्होंने कर डाली और पता नहीं क्या-क्या इन्होंने बोला। और इनके जो सहयोगी लोग हैं, ऑब्वियस सी बात है जो उनके फॉलोवर होंगे उनकी बात को मानेंगे, तो उनकी हाँ में हाँ इन्होंने मिला दिया। लेकिन फाइनली जो मुझे दिखाई देता है, ये अभी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। दो तारीख को क्या ये वापस आएंगे, वापस सरेंडर करेंगे? मुझे नहीं लगता है दो तारीख को ये वापस सरेंडर करने वाले हैं। जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट का रुख चेंज हुआ है, मैं बहुत ज़्यादा निराश हूँ इस चीज़ को लेकर। मैं फैसले का सम्मान तो करना पड़ेगा, संविधान में है, फैसले के अगेंस्ट नहीं जा सकते हैं, लेकिन निराशा ज़रूर है। और कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर आप लोगों को अपनी बातें लिखना चाहिए। ना ही मैं कानून का जानकार हूँ, ना ही मैं कानून को के जानने वाले बहुत सारे लोगों के संपर्क में रहता हूँ, इसलिए ये सारी चीज़ें जो है मेरे आउट ऑफ स्कोप है। मेरे स्कोप में जो है वो ज्योतिषीय गणना करना है। वृषभ लगन का चार्ट है और वृषभ लगन के चार्ट में ये सारी चीज़ें जो मेंशन्ड है, ये बहुत पहले ही मैंने बताया था कि किसी तरीके से ये अपना पाँच वर्ष तो पूरा कर लेंगे, लेकिन परेशानी इनको बहुत ज़्यादा उठाने वाली है। अब आपके कुछ प्रश्न ले लेते हैं। ये छोटा सा अपडेट था जहाँ पर एक बवाल सा मचा कर रखा हुआ था केजरीवाल जी ने आज सुबह से। हनुमान मंदिर गए, दर्शन किए और उसके बाद शनि मंदिर के भी दर्शन किए, आशीर्वाद लिया और आते ही मोदी जी पर और बीजेपी पर, ठीक है विपक्षी पार्टी है बड़े, लेकिन उन्होंने प्रेडिक्शन जो देने लगे उस चीज़ को लेकर मुझे आश्चर्य हुआ। मुझे लगा लिकर स्कैम के चक्कर में माइंड इनका भी शायद कुछ तो असर हुआ है कि इनको ऐसी बातें करनी पड़ जा रही। और ज्योतिषीय रूप से देखूं तो बृहस्पति और शुक्र जब भी अस्त होंगे, एक साथ अस्त होंगे, तो इस तरीके की आदेश आ सकते हैं, इस तरीके की चीज़ें हो सकती हैं। तो चलिए अब आपके प्रश्न लिख लेते हैं। योगेश पांडे जी कह रहे हैं शेयर मार्केट का क्या होगा, बहुत गिरे गिरेगा। मुझे नहीं लिखता है, मुझे बिल्कुल नहीं लगता है कि शेयर मार्केट बहुत ज़्यादा अब गिरेगा। मैं मई और जून की प्रेडिक्शन नहीं दे पाया हूँ, लेकिन मैं यही कह रहा हूँ कि थोड़ा मार्केट में इस समय बृहस्पति और शुक्र दोनों अस्त हैं, इसलिए ऐसी घटना अभी चल रही है। और ये घटना पंद्रह तारीख के बाद यानी 15 मई के बाद ये धीरे धीरे रिकवर होगा और मार्केट एक बार फिर तेईस हज़ार के आसपास मार्केट जाएगा और तेईस हज़ार से ऊपर भी रिजल्ट के दिन मार्केट रह सकता है, ये भी आप चेक कीजिएगा। लेकिन डिस्क्लेमर दे देता हूँ क्योंकि इसमें वित्तीय जोखिम का रहता है, इसलिए आप अपने समझ से ट्रेडिंग कीजिएगा। फ़ायदा होता तो ठीक है, नहीं होता है तो भी ठीक है, उसको आप लीगली चैलेंज नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये केवल गणना मात्र है। इसके अलावा आपको बवाल क्यों लग रहा है, ए के पता नहीं क्या इन्होंने लिखा है, मुझे पता नहीं है। सर क्या आप पार्टी बैन होगी खालिस्तान फंडिंग की वजह से? देखिए ये बात तो बहुत पहले से चल रही, जब से किसान आंदोलन चल रहा था एक पर्टिकुलर रेंज के ही, और जहाँ पर गढ़ है इनका केजरीवाल का, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, यही गढ़ है। यहीं पर तो इनको सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें दिखाई दे रही हैं, तीस सीटें हैं पूरी की पूरी, और इसी पर इनका नज़र भी है। और रही बात है खालिस्तान, जो पंजाब का कुछ पॉइंट है, कुछ एरिया है, वहाँ से फंडिंग जब उनके खुद आका लोग एक्सेप्ट कर रहे हैं, बता रहे हैं, तो इसकी तो जांच होगी और मैं तो श्योर हूँ कि ऐसा होगा। ठीक है। उसके बाद कब वापस जेल जाएंगे, आनंद जी पूछ रहे हैं। हाँ, जेल जाएंगे, 28 जून तक मैक्सिमम टाइम हो सकता है जाने का। मुझे 2 जून में थोड़ा सा संदेह है, 2 जून में कोर्ट के आदेश का पालन करेंगे या उसको डिले करेंगे, तो थोड़ा डिले होता हुआ मुझे दिख रहा है। 28 जून तक बृहस्पति के कारण ऐसा दिखाई दे रहा है। उसके बाद सर आसनसोल लोकसभा में क्या होगा, प्लीज़ एनालिसिस कीजिए। तो आसनसोल के लिए क्या होगा उसका भी एनालिसिस किया नहीं है, मैं ज़रूर बताऊंगा। एक लोग केजरीवाल के तरह ही, मतलब लग रहा है केजरीवाल के पार्टी के ही हैं, वो भी लिख रहे हैं तू केजरी की तरह महाधूर्त है, मतलब केजरीवाल को ही ये बोलना चाह रहे हैं। ठीक है, आपकी अपनी अपनी अंडरस्टैंडिंग है, हम क्या कर सकते हैं, आपको भगवान सद्बुद्धि दे, और कुछ तो मैं नहीं बोल सकता। जो मैं बोलता हूँ वो मैं करता हूँ, और मैं अगर बोला हूँ तो मैं लाइव भी आता हूँ, गलती होता है तो एक्सेप्ट भी करता हूँ। और केजरीवाल गलती करने के बाद भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं, ये प्रॉब्लम है केजरीवाल के अंदर। और मैं तो बार-बार एक चीज़ पूछना चाहता हूँ कि केजरीवाल अगर गलत नहीं है, एक ही दिन में प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती थी, क्यों इतना लंबा घसीट रहे हैं? एक दिन में प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, और प्रॉब्लम क्या सॉल्व हो सकती है? आप अपने मोबाइल का कोड बता दीजिए, मोबाइल का कोड बता दीजिए। कुछ प्राइवेसी पॉलिसी है जिसके कारण कोई दूसरा नहीं खोल पा रहा है, लेकिन ये चीज़ें ऐसी होनी चाहिए।
उसके बाद क्या माधवी लता जी जीतेंगी? देखिए प्रेडिक्शन ऑलरेडी किया जा चुका है, माधवी लता जी मैं चाहता हूँ जीते हैं, लेकिन वो हार रही हैं चुनाव। इसके अलावा केजरीवाल जैसे महाठग वास्तविक कुंडली किसी को मिल सकती है? यस, इनका बर्थ डिटेल एग्जैक्टली सही है, और क्योंकि जहाँ से मैं देख रहा हूँ उसमें इसकी जो रेटिंग आ रही है वो रेफरेंस से मिला हुआ है, और रेफरेंस से अगर मिला है तो निश्चित रूप से ये हो। इसके बाद आ, कुछ नहीं होगा, क्या चीज़ बोलना चाह रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ठीक है, चलिए फ़िलहाल टाइम ज़्यादा हो गया, 21 मिनट का वीडियो हो गया। और एक ज़रूरी सूचना भी दे रहा हूँ, मैं दिल्ली में अवेलेबल हूँ कल और परसों कंसल्टेशन के लिए। जिनको कंसल्टेशन बुक करना है nine eight one eight three one eight three zero three पर आप कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा। ओम नमः शिवाय।